नमस्कार दोस्तों, Computer Shala में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम सभी लोग Windows 10 और Windows 11 ऑपरेटिंग सिस्टम पर काम करते हैं और जब हम काम करते हैं तो हमको ये नहीं पता होता है कि Windows में Screenshot लिया कैसे जाता है। जैसे कभी हमको ज़रूरत पड़ती है किसी चीज़ का Screenshot लेने के लिए, हर बार हमको कभी तो फुल स्क्रीन का Screenshot लेना पड़ता है या कभी पर्टिकुलर एरिया का Screenshot लेना होता है, लेकिन हमको पता नहीं है कि Windows 10 या 11 में ये कैसे लिया जाता है। तो आज मैं आपको कुछ ऐसे Windows 10 और 11 के कुछ हिडन ट्रिक्स के बारे में बताऊंगा जिसकी मदद से ना कि आप अपनी आवश्यकता को फुलफिल कर पाएंगे, बल्कि आप एक प्रॉपर जो, जो भी साइज़ का आपको Screenshot लेना है आप वो ले पाएंगे। सपोज़ आपको फुल स्क्रीन Screenshot लेना है या एक पर्टिकुलर एरिया का लेना है, फ्री फॉर्म में लेना है, तो उसके हिसाब से मैं आज आपको अलग-अलग टिप्स बताऊंगा कि कैसे आप किस ऐप का इस्तेमाल कैसे करें, विंडो की ट्रिक का इस्तेमाल कैसे करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला हिडन फीचर की अगर हम बात करें तो Windows 10 और 11 में आपको ये बहुत आसानी से मिल जाएगा। अगर आपको फुल स्क्रीन का Screenshot लेना है, ये जो भी स्क्रीन दिख रही है और बहुत क्विकली लेना है, है ना, ये पूरी स्क्रीन का फुल स्क्रीन का Screenshot लेना है तो आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको विंडो और प्रिंट स्क्रीन को क्लिक करना है एक साथ में, विंडो और प्रिंट स्क्रीन एक साथ दबाना है, तो इससे पूरी स्क्रीन का Screenshot आपके सामने कैप्चर हो जाएगा। अब ये Screenshot Capture होके कहाँ जाएगा, इसके लिए आपको क्या करना है, my computer में जाना है और पिक्चर्स के अंदर जाके आप देखोगे, ये पिक्चर्स के अंदर जाके आप देखोगे तो ये Screenshot सारे यहाँ कैप्चर हो जाते हैं। ये देखिए अभी जो मैंने Screenshot लिया वो यहाँ आ गया, ये देखिए ये Screenshot आ गया, अभी जो Screenshot लिया। ये तो था कि अगर हमको फुल स्क्रीन, पूरी स्क्रीन का Screenshot लेना है क्विकली तो हम विंडो की और प्रिंट स्क्रीन का इस्तेमाल करेंगे। दूसरा तरीका, अगर मेरे को किसी पर्टिकुलर एरिया का प्रिंट आउट, Screenshot लेना है तो उसके लिए क्या करें हम, तो उसके लिए कुछ भी नहीं करना है, यहाँ सर्च पर आना है और हमको यहाँ पर टाइप करना है स्निपिंग टूल्स। यहाँ पर टाइप करना है स्निपिंग टूल और ये, ये जो स्निपिंग टूल का ऑप्शन आएगा इस पर हमको क्लिक करना है। ये आपको हर टाइप के Screenshot लेने में आपकी मदद करेगा। ये एक टाइप का एक ऐप है, ये Windows में बाय डिफ़ॉल्ट आपको मिल जाएगा। यहाँ से आपको जिस भी टाइप का Screenshot लेना है, जैसे फ्री फॉर्म लेना है, रेक्टेंगल लेना है, Windows स्निप लेना है या फुल स्क्रीन लेना है, यहाँ से जिस भी आप उसको सेलेक्ट करोगे आप उस एरिया उस हिसाब से Screenshot ले पाओगे। सपोज मैं रेक्टेंगल यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ और मैं किसी रेक्टेंगल, जैसे रेक्टेंगल नाम बता रहा है, हम किसी भी रेक्टेंगल साइज, मतलब किसी भी स्क्रीन का रेक्टेंगल साइज में हम Screenshot ले सकते हैं। ये ऐसे Screenshot आ जाएगा। अगर इसी में अगर मैं दूसरा देखूं देखिए ये फ्री फॉर्म है। अब मेरे को फ्री फॉर्म में क्या करना है, जैसे मैं गोला बनाऊंगा, जैसा भी बनाऊंगा, ये फ्री फॉर्म है, ये उसका Screenshot ले लेगा मेरे पास में। अगर आप देखोगे यहाँ पर, इसको मैं कैंसिल कर दे रहा हूँ, न्यू पर जा रहा हूँ। अब मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ फ्री फॉर्म, ठीक है। अब फ्री फॉर्म में क्या होगा कि जैसा भी जिस भी जिस एरिया जैसा जैसा मैं ड्रॉ करूँगा वैसा Screenshot मेरे सामने कैप्चर हो जाएगा, राइट। तो ये दो टूल मैंने आपको बता दिया। तीसरा जो फीचर या तीसरा तरीका जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो है स्निप और स्केच। ये भी बहुत अच्छा फीचर है Windows 10 का। आप यहाँ पर आके लिखोगे snip and sketch, second number का ऑप्शन, इसको सेलेक्ट करेंगे आप, ठीक है। एक ऐसा विंडो ओपन होकर जाएगा, यहाँ से आप इसको न्यू को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे न्यू को। अब आपको जिस भी स्क्रीन का स्नैपशॉट लेना है, जितने एरिया का, सपोज मेरे को इतने एरिया का Screenshot लेना है, सिर्फ इतने एरिया का, तो ये ऐसे Screenshot यहाँ पर आ जाएगा। अब सपोज मेरे को यहाँ से, अब इसमें मेरे को फ्री फॉर्म स्नैपशॉट लेना है, जैसे सपोज मैंने सेलेक्ट किया, अब मेरे को ऐसा कुछ Screenshot लेना है ऐसा, ठीक है, तो ये भी यहाँ पर आ जाएगा। ये हमको बहुत अच्छी फ्लेक्सिबिलिटी देती है कि हम हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से Screenshot ले सकते हैं। इसकी शॉर्टकट की है, अगर आपको शॉर्टकट की से ओपन करना है तो इसके है विंडोज शिफ्ट और एस, ये प्रेस करोगे तो आपको ये स्निप एंड स्केच ओपन होकर जाएगा। इसकी एक खास बात ये भी है कि ये आपको किसी चीज़ का Screenshot लेने के बाद उसको क्रॉप्स करने की, उसको कुछ सपोज हाईलाइट करना है, ये सब करने की फैसिलिटी भी देता है। इरेज कर सकते हो आप यहाँ से, इसको क्रॉप कर सकते हो, देखिए यहाँ से क्रॉप करने की ये सारी फैसिलिटी ये देता है स्निप एंड स्केच। ऐसी ही और भी ट्रिक्स अगर आपको जानना है तो आप हमारे ब्लॉग Computer Shala डॉट कॉम पर आ सकते हैं, जहाँ पर सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप हमने आपको समझाई है, Screenshot लेने के और भी तरीके यहाँ पर बताए हैं। तो हमारे Computer Shala डॉट कॉम को विजिट करें। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you for watching.